Hey guys, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में अनबॉक्सिंग और रिव्यू दूंगा DT number one Max smart watch का। और ये जो वॉच है एकदम लेटेस्ट है और DT no1 का अपडेटेड वर्जन है। तो इसको आज के इस वीडियो में फुल रिव्यू करके बताने वाला हूँ कि क्या वर्थ इट है या फिर नहीं है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको ब्लैक कलर का इस टाइप में बॉक्स देखने को मिल जाएगा और वियर प्रो एप्लीकेशन का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो एक बार इसके बॉक्स को ओपन करके बता देता हूँ। तो यहाँ पे इस वॉच का सबसे बड़ा हाईलाइटिंग फीचर होने वाला है कि इसके अंदर 500 प्लस वॉच फेसेस देखने को मिल जाएंगे। तो ये एक बहुत ही अच्छा नंबर है। तो एक बार चलिए और कुछ कंटेंट्स चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखने को मिल जाएगी DT no1 smart watch और ये जो है DT no1 Max होने वाली है, DT no1 का अपडेटेड वर्जन है। और उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा वायरलेस चार्जर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसके अंदर कोई भी मैग्नेटिक पिन नहीं दी गई है और ये होने वाला है ट्रू वायरलेस चार्जर। और उसके बाद यहाँ पे यूजर मैनुअल देखने को मिल जाएगी और यहाँ पे इस टाइप से यूजर मैनुअल को आप पढ़ के समझ सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो DT no1 Max लिखा हुआ है। तो ये सारे कंटेंट्स देखने को मिल जाएंगे। तो सबसे पहले अगर बात करें बिल्ड क्वालिटी और फर्स्ट इंप्रेशन की, तो ये अब तक की बेस्ट स्मार्ट वॉच है क्योंकि इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगा फुल मेटल बिल्ड। तो यहाँ पे साइड्स की बात की जाए तो साइड्स में आपको मेटल बिल्ड देखने को मिल जाती है। उसी के साथ क्राउन भी वर्किंग देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे माइक्रोफोन है और नीचे वाला बटन भी देखने को मिल जाएगा और ये भी वर्किंग है। उसी के साथ इस साइड में आपको स्पीकर देखने को मिल जाएगा और पीछे की साइड की बात करें तो कुछ सेंसर्स देखने को मिल जाएंगे और बिल्ड क्वालिटी ओवरऑल बहुत शानदार रहने वाली है इस वॉच की। उसी के साथ यहाँ पे 44 mm के स्ट्रैप्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और इसके साथ जो स्ट्रैप्स आते हैं उसकी थोड़ी एवरेज क्वालिटी है, तो अगर आप चाहो तो इसी को यूज कर सकते हो या फिर मार्केट से कोई भी नए स्ट्रैप्स परचेज करके भी लगा सकते हो। तो स्ट्रैप्स की थोड़ी एवरेज क्वालिटी है। बाकी अगर बात की जाए वॉच की तो वॉच की क्वालिटी बहुत शानदार है। यहाँ पे कहीं भी कॉस्ट कटिंग नहीं की गई है। इस वॉच को ऑन करने के लिए इस बटन को 3 सेकंड तक प्रेस करना पड़ेगा और ऑन हो जाएगी ये स्मार्ट वॉच। और ये जो है इसके साथ आपको सपोर्ट देखने को मिल जाएगा वियर प्रो एप्लीकेशन का। तो ये वाली जो एप्लीकेशन है इसको मैं डाउनलोड कर चुका हूँ प्ले स्टोर से और एक बार सेटअप कर देता हूँ। तो सेटअप मैंने कर दिया है और सेटअप करने के बाद यहाँ पे आपको बाइंड डिवाइस पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे लिखा आ जाएगा स्मार्ट वॉच। तो इसके ऊपर क्लिक करके आसानी से इस स्मार्ट वॉच को कनेक्ट कर सकते हो।
अगर बात की जाए इसके डिस्प्ले की तो इसके अंदर 1.9 इंचेस का बड़ा डिस्प्ले देखने को मिल जाता है और यहाँ पे बेजल्स आपको बहुत कम देखने को मिल जाएंगे, तो बिल्कुल Edge To Edge display का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा इस स्मार्ट वॉच के अंदर। उसी के साथ यहाँ पे टीएफटी डिस्प्ले का यूज़ किया गया है, तो ओवरऑल कलर्स वगैरह बहुत सही आता है, पंची कलर्स शो होते हैं। तो ओवरऑल यहाँ पे डिस्प्ले की क्वालिटी को बहुत अच्छा रखा गया है और जैसा कि आप सभी जानते हैं डीटी जो सीरीज़ है इसके अंदर डिस्प्ले की क्वालिटी का बहुत ध्यान रखा जाता है और यहाँ पे ये आपको बिल्कुल भी let down नहीं करेगी। उसी के साथ अगर बात की जाए ब्राइटनेस की तो पीक ब्राइटनेस पे इसका डिस्प्ले बहुत ज़्यादा ब्राइट हो जाता है और डायरेक्ट सनलाइट में भी विजिबल हो जाएगा। तो यहाँ पे डिस्प्ले में बहुत अच्छा काम किया गया है और ओवरऑल लुकिंग वाइज बहुत शानदार लगती है ये स्मार्ट वॉच। वॉच फेसेस की बात की जाए तो इसके अंदर इनबिल्ट 20 वॉच फेसेस देखने को मिल जाएंगे और सारे ही बहुत अच्छे लगते हैं क्योंकि यहाँ पे फुल डिस्प्ले है। उसी के साथ एनिमेटेड वॉच फेसेस का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे वॉच फेसेस को लेके कोई कमी नहीं है और एप्लीकेशन के अंदर भी 500 वॉच फेसेस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, तो ये सारे वॉच फेसेस भी लगा सकते हो। तो ओवरऑल बहुत सारे वॉच फेसेस है। उसी के साथ अगर चाहो तो कस्टम वॉच फेस भी लगा सकते हो। तो वॉच फेस को लेके कोई भी कमी नहीं है और इस स्मार्ट वॉच के अंदर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे ये बहुत शानदार ऑप्शन लगता है कि इसके अंदर आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी देखने को मिल जाता है और रेज टू वेक गेस्चर भी बहुत अच्छे से वर्क करता है। तो यहाँ पे raise to wake gesture plus always on equals to pro, तो यहाँ पे आपको सारे प्रो फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। बैटरी बैकअप की बात की जाए तो ये दो से तीन दिन तक आराम से चल जाएगी और अगर कॉलिंग फीचर को यूज़ नहीं करोगे तो उससे ज़्यादा भी चल सकती है। और यूआई की बात की जाए तो यहाँ पे बहुत यूज़र फ्रेंडली सा एक्सपीरियंस देखने को मिल जाता है। नीचे की तरफ स्वाइप करके कंट्रोल पैनल आ जाएगा, राइट की तरफ स्वाइप करके यहाँ पे आपको रिसेंट एप्लीकेशंस देखने को मिल जाएंगे, ऊपर की तरफ स्वाइप करके यहाँ पे आपको सारे जो फीचर्स है वो देखने को मिल जाएंगे, एप्लीकेशंस वगैरह। उसी के साथ राइट की तरफ स्वाइप करके कुछ कंपोनेंट्स देखने को मिल जाएंगे और सारे ही कंपोनेंट के नीचे इस टाइप से डेटा शो हो जाएगा और उसी के साथ यहाँ पे आप अपने हिसाब से कस्टमाइज भी कर सकते हो। तो यहाँ से अपने हिसाब से कस्टमाइज कर पाओगे। और इस वॉच के अंदर अलग-अलग टाइप की मेन्यू स्टाइल देखने को मिल जाएगी और सारी ही मेन्यू स्टाइल के अंदर आप क्राउन को रोटेट करके एक्सेस कर सकते हो। तो यहाँ पे इस टाइप से कुछ मेन्यू स्टाइल्स है और बता देता हूँ एक बार। तो ये वाली है, उसके बाद ये वाली है और सारी ही बहुत ज़्यादा यूनिक है और अपने हिसाब से आप एक्सेस कर सकते हो। और मेन वाली होने वाली है हनीकॉम, जो कि अब मैं आपको बताऊंगा।
इसके अंदर ओवरऑल तो बहुत सारी देखने को मिल जाती है और लिस्ट वाली थी, अब ये आ चुकी है हनीकॉम मेन्यू स्टाइल। तो यहाँ पे ये बहुत सारे लोगों की फेवरेट होती है, तो इसके अंदर स्मूथनेस बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है और ये बहुत ही अच्छी लगती है बहुत सारे लोगों को। उसी के साथ क्राउन को रोटेट करके जूम इन और जूम आउट भी कर सकते हो, ये भी बहुत अच्छे से वर्क करता है। तो इसको आप इस टाइप से एक्सेस कर सकते हो और सबसे अच्छी बात यह है कि लैग्स बिल्कुल देखने को नहीं मिलते हैं। तो चलिए अब एक एक करके एप्लीकेशंस बता देता हूँ। तो सबसे पहला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा फ़ोन का और यहाँ पे आपको डायलर देखने को मिल जाएगा और यहाँ से किसी को भी कॉल्स वगैरह प्लेस कर सकते हो। कॉल्स वगैरह फ़ोन से ही लगेंगे पर इस वॉच से बात कर सकते हो। उसके बाद ऑप्शन देखने को मिल जाएगा मैसेजेस का और फ़ोन के मैसेजेस यहाँ पे शो हो जाएंगे। उसी के साथ कॉन्टैक्ट्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आप मैक्सिमम एट कॉन्टैक्ट सिंक कर सकते हो। उसके बाद ऑप्शन है कॉल रिकॉर्ड्स का और इसके अंदर आपके सारे कॉल रिकॉर्ड्स शो हो जाएंगे। उसके बाद है फिटनेस डेटा का ऑप्शन और इसके अंदर आपको सारा आपका जो भी एक्टिविटी है वो सारी देखने को मिल जाएगी। इसके अंदर बहुत सारे स्पोर्ट्स मोड भी देखने को मिल जाएंगे और इसकी स्पोर्ट्स मोड को टेस्ट करने के लिए मैंने जिम में ट्रेडमिल पे बहुत देर तक ट्राई किया और एक्यूरेसी बहुत हद तक एक्यूरेट आती है और रिजल्ट्स वगैरह 95% तक एक्यूरेट रहते हैं। उसके बाद है हार्ट रेट सेंसर। तो यहाँ पे चेक करते हैं कि हार्ट रेट जो है वो एयर में शो करती है ये स्मार्ट वॉच या फिर नहीं करती है। तो यहाँ पे पीछे की साइड में सेंसर्स तो ऑफ हो चुके हैं और यहाँ पे कोई भी रीडिंग शो नहीं हो रही है। इसका मतलब यहाँ पे ऐसा कह सकते हैं कि हार्ट रेट थोड़े एक्यूरेट देखने को मिल जाता है और इसको मैंने ऑक्सीमीटर से भी कंपेयर करके देखा है, 90 टू 95% तक एक्यूरेसी भी देखने को मिल जाती है। उसके बाद है ऑप्शन ईसीजी का और बीपी का, दोनों ही फेक है। उसके बाद यहाँ पे आपको SpO2 sensor देखने को मिल जाएगा और इसके ऊपर भी आप ज़्यादा रिलाई नहीं कर सकते हो। उसी के साथ यहाँ पे एनएफसी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और एनएफसी से आप कहीं भी पेमेंट्स वगैरह कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे we chat message का और इसको भी आप एक्सेस कर सकते हो एप्लीकेशन से। अली पे हो तो उसका भी आप क्यूआर कोड ऐड कर सकते हो यहाँ पे। उसके बाद है ऑप्शन म्यूजिक का, तो फ़ोन के म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हो और क्योंकि इसके अंदर इनबिल्ट स्पीकर है तो वॉच के अंदर ही म्यूजिक वगैरह सुन सकते हो।
Along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
तो यहाँ पे अगर बात करें स्पीकर की क्वालिटी की, तो यहाँ पे स्पीकर की लाउडनेस हल्की सी कम है पर फटता नहीं है, ये बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ पे आपको क्रिस्प और क्लियर साउंड क्वालिटी देखने को मिल जाएगी, बस लाउडनेस हल्की सी कम लग सकती है। उसके बाद ऑप्शन स्लीप मॉनिटर का और इसके अंदर ठीक ठाक एक्यूरेसी है। उसी के साथ स्टॉप वॉच का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, वेदर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे इस टाइप से एनिमेशन के अंदर वेदर शो हो जाएगा। उसी के साथ यहाँ पे माई क्यू आर कोड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा उसके बाद ऑप्शन जीपीएस मोशन ट्रैकिंग का। उसके बाद ऑप्शन देखने को मिल जाएगा टाइम का और यहाँ पे आप मैन्युअली टाइम को सेट कर सकते हो और ये बहुत सही फीचर है क्योंकि बाकी आपके फ़ोन के ब्लूटूथ से सिंक होता है तो बार बार आपको टाइम को सिंक करने के लिए ब्लूटूथ से कनेक्ट करना पड़ता है जो कि बहुत इरिटेटिंग हो जाता है, पर इस वॉच के अंदर मैन्युअली आप टाइम को सेट कर सकते हो। उसी के साथ वॉइस असिस्टेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे क्लिक करके अगर आपके पास आईफोन है तो सीरी फीचर एक्टिवेट हो जाएगा और अगर एंड्रॉयड है तो गूगल असिस्टेंट एक्टिवेट हो जाएगा। उसके बाद है ऑप्शन अलार्म क्लॉक का, अलार्म्स वगैरह सेट कर सकते हो। फ्लैश लाइट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, पूरा अगर अंधेरा हो तो इसको यूज़ कर सकते हो। उसके बाद कैलकुलेटर है और मेरे हिसाब से कैलकुलेटर एक इंपॉर्टेंट फीचर है जो कि लगभग सारी ही वॉचेस को देना चाहिए और इसके अंदर थैंकफुली देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आप कुछ भी कैलकुलेशंस वगैरह आराम से कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। उसी के साथ फाइन फ़ोन का फीचर है, वेदर का ऑप्शन है, ब्रीथ ट्रेनिंग है। ब्रीथ ट्रेनिंग के अंदर बेसिकली आपको ट्रेन करेगा, गाइड करेगा ब्रीदिंग वगैरह के लिए, तो आप अपने हिसाब से सेटिंग कर सकते हो यहाँ पे भी। उसके बाद है ऑप्शन मसाजर का और यहाँ पे वाइब्रेशंस वगैरह होंगे, अगर आपको पसंद हो तो इसको भी यूज़ कर सकते हो। उसके बाद है फीमेल हेल्थ ट्रैकिंग का फीचर और मेन्यू स्टाइल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे टोटल आपको टेन नहीं इलेवन इलेवन मेन्यू स्टाइल्स देखने को मिल जाएगी। तो इलेवन बहुत अच्छा नंबर है और मेन्यू स्टाइल्स इतनी सारी मिल रही है, प्लस वॉच फेसेस ज़्यादा है, तो ये बहुत सही चीज़ है। उसके बाद है ऑप्शन सेटिंग्स का और यहाँ पे डायल स्विच पे क्लिक करके वॉच फेसेस चेंज कर सकते हो, स्क्रीन का ऑन या ऑफ टाइम अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, पावर सेविंग मोड देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको मोड सिलेक्शन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, अपने हिसाब से सिलेक्ट भी कर सकते हो। उसके बाद है ऑप्शन पासवर्ड का, पासवर्ड भी सेट कर सकते हो इस वॉच के अंदर। तो ओवरऑल यहाँ पे ऑप्शंस आपको बहुत सारे देखने को मिल जाएंगे और बहुत ही सारे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। तो अब अगर बात करें कंक्लूजन की, तो ये वॉच मैं आपको 110% रिकमेंड कर सकता हूँ, क्योंकि अगर आप इस रेंज में कोई प्रोडक्ट लेने का सोच रहे हो तो इस वॉच को ज़रूर से कंसिडर कर सकते हो, क्योंकि डिस्प्ले अच्छा है, ऑलवेज ऑन का फीचर है। उसी के साथ यहाँ पे बेजल्स बिल्कुल देखने को नहीं मिलते, वॉच फेसेस ज़्यादा है, मेन्यू स्टाइल ज़्यादा है, लैग्स बिल्कुल देखने को नहीं मिलते, कॉलिंग फीचर है। तो ओवरऑल जितने भी फीचर्स होने चाहिए एक वॉच के अंदर वो सारे देखने को मिल जाते हैं और मेटल बिल्ट है, ये अच्छी बात है। तो ओवरऑल बहुत शानदार वॉच है, इसको अगर परचेज करना हो तो अर्बन स्टोर से कर सकते हो, BUY LINK देखने को मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। और अगर रिव्यू पसंद आया हो तो लाइक कर दिया करो, लाइक से बहुत मोटिवेशन मिलता है। और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर से कर लेना, फिफ्टी के के बहुत करीब है, हो सकता है जल्दी से जल्दी हो जाएंगे और आपके लिए मैं Giveways लेके आऊँगा, तो फिफ्टी के करवा दो तो बेस्ट है। बाकी मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye. Always on display on हो गया।